पुणे शहर में दामोदर और उसका परिवार रहता था। दामोदर एक स्पोर्ट अकेडमी में चपरासी की नौकरी करता था।
आप कुछ करते क्यों नहीं? Kapil को भी अपने स्पोर्ट अकेडमी में दाखिला दिलवा दीजिए। आप तो जानते हैं ना हमारे बेटे को खेलने का कितना शौक है। कुछ कीजिए ना।
काश मैं ऐसा कर पाता। मेरी भी इच्छा है कि Kapil गोल्ड मेडल जीते, पर ये सब हमारे बस की बात नहीं। इस स्पोर्ट अकेडमी में ट्रेनिंग के लिए बहुत पैसा लगता है और तुम तो जानती हो, जितना मैं कमाता हूँ उतने में तो घर ही मुश्किल से चलता है।
हम्म, बात तो सही है।
ये बात बाहर खड़ा Kapil सुन रहा था।
मेरे मम्मी पापा मेरे लिए इतना सोचते हैं, मुझे भी मेहनत करनी चाहिए।
और फिर Kapil ने अपनी तैयारी खुद शुरू कर दी। वो रोज सुबह उठकर दौड़ने लगा।
बबुआ, सुबह सुबह दौड़ने गए थे क्या?
हाँ माँ, मैं आज से रोज दौड़ने जाऊँगा, शाम को साइकिलिंग भी करूँगा।
बहुत अच्छी बात है। वैसे तुमको कोई खेल पसंद है?
मुझे तो कई अलग अलग खेल पसंद है, पर सबसे ज़्यादा दौड़ना ही पसंद है।
अच्छा है, ऐसे ही दौड़ते रहो, हमारा नाम रोशन करो।
एक दिन Kapil अपने पापा को टिफिन देने भागते हुए पहुँचा।
पापा, आप टिफिन भूल गए थे, ये लीजिए।
पर तुझे तो कॉलेज जाना था ना, तू चला जाता, मैं आज कुछ बाहर से खा लेता।
अरे पापा, मैं तो कॉलेज चला ही जाऊँगा।
पर तुझे लेट हो गया तो?
आज तक मुझे कभी भी लेट हुआ है क्या? मैं तो दौड़ते हुए कॉलेज पहुँच जाऊँगा।
और बस Kapil वहाँ से दौड़ने लगा। उसे दौड़ते हुए स्पोर्ट्स कोच ने देख लिया। वाह, क्या फॉर्म है, ये तो दामोदर का बेटा है। स्पोर्ट कोच दामोदर के पास पहुँचे। अरे दामोदर, ये जो अभी दौड़ते हुए गया वो तुम्हारा बेटा था ना?
हाँ सर, वो Kapil है।
काफी अच्छा फॉर्म है उसका, तुम्हें उसे प्रॉपर ट्रेनिंग देनी चाहिए।
सर, ट्रेनिंग के लिए ये सोचा था पर पैसों का सोचकर रह गया। मैं इतना तो कमाता नहीं कि घर के साथ साथ स्पोर्ट अकेडमी की फीस भर सकूँ।
तो ये प्रॉब्लम है, पर मुझे यकीन है अगर उस बच्चे को प्रॉपर ट्रेनिंग मिलेगी तो एक न एक दिन वो तुम्हारा नाम रोशन ज़रूर करेगा। तो तुम एक काम करो, कल से उसे सुबह छः बजे यहाँ भेजो, मैं उसे पर्सनली ट्रेन करूँगा और मुझे कोई फीस नहीं चाहिए।
पर पर वो सर।
इतना मत सोचो दामोदर, उस लड़के में कैलिबर है, मैं बस उसे गाइड करूँगा। कोच की ये बात सुनकर दामोदर खुश हो गया। घर पहुंचकर दामोदर ने ये खुशखबरी अनीता और Kapil को बताई।
कोच सर खुद तुझे पर्सनली ट्रेन करेंगे, ये बहुत बड़ी बात है बेटा।
पर उनकी फीस?
उन्होंने कहा है उन्हें कोई फीस नहीं चाहिए। उन्हें Kapil का फॉर्म बहुत अच्छा लगा और उन्हें यकीन है कि एक दिन Kapil ज़रूर हमारा नाम रोशन करेगा।
अगले दिन Kapil सुबह छह बजे ग्राउंड पर पहुंचा। आओ आओ Kapil,
वो वो सर,
इतनी हिचकिचाहट मत रखो। तुम मेरे लिए मेरे स्टूडेंट हो और मैं तुम्हारा कोच। तुम्हें बस मेरी बातों को फॉलो करना है।
मैं आपकी हर बात को फॉलो करूँगा सर।
Kapil की ट्रेनिंग शुरू हो गई। कोच Kapil का रनिंग का फॉर्म सुधारने लगे। अगले दो घंटों तक Kapil ग्राउंड पर दौड़े ही जा रहा था। तुम्हें अपने डाइट पर ध्यान देना होगा, प्रोटीन्स खाया करो। Kapil के मम्मी डैडी उसकी डाइट पर खास ध्यान देने लगे। हर वो चीज़ जो Kapil के लिए अच्छी थी वही घर पर बनने लगी।
माँ, आज सब्जी में तेल नजर नहीं आ रहा।
अब से सब्जी ऐसे ही बनेगी, बिना तेल वाली। कोच सर ने डाइट करने को बोला है ना।
पर ऐसी सब्जी आपको पसंद नहीं है ना?
अब जो भी हो, बनेगी तो यही।
अगले छः महीनों तक Kapil की ट्रेनिंग और डाइट ऐसी ही चलती रही और फिर एक दिन। अब तुम रेडी हो और अगले महीने स्टेट लेवल रनिंग कंपटीशन भी है।
सर, क्या मैं सचमुच कम्पीट कर पाऊँगा?
तुम्हारी नर्वसनेस मैं समझ रहा हूँ, पर बेटा एक बात याद रखो, हारोगे या जीतोगे इसकी तुम्हें सोचने की ज़रूरत नहीं। तुम्हें तो बस दौड़ने पर ध्यान देना चाहिए।
जी सर, मैं समझ गया।
अगले एक महीने तक Kapil की ट्रेनिंग और ज़ोर से चलने लगी। वो दिन में चार-चार घंटे दौड़ने लगा। कंपटीशन का दिन था। Kapil, अनीता, दामोदर और कोच चारों ग्राउंड पर थे।
All the best Kapil.
Thank you माँ।
आज भी नर्वस हो Kapil? तुम्हें कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं। जैसे ही सीटी बजे बस एंड पॉइंट पर पहुंचने के लिए भागना। बगल में कौन दौड़ रहा है, कौन तुम्हें देख रहा है, ये सब तुम्हें देखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। Kapil स्टार्ट पॉइंट पर खड़ा था और Kapil से ज़्यादा उसके मम्मी पापा नर्वस थे, पर कोच को Kapil पर पूरा भरोसा था।
रिलैक्स, Kapil ज़रूर जीतेगा। सारे कंटेस्टेंट अपनी अपनी पोजीशन पर थे। On your marks, get set, go. Go सुनते ही Kapil चीता की तरह दौड़ने लगा और जैसे कोच ने समझाया था उसका ध्यान सिर्फ एंड पॉइंट पर था। सारे लोग Kapil की रफ्तार देखकर दंग रह गए। कोई भी कंटेस्टेंट Kapil के आस-पास तक नहीं था। जब Kapil ने एंड पॉइंट क्रॉस किया वो खुद शॉक हो गए। चीफ गेस्ट ने Kapil को गोल्ड मेडल पहनाया।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर।
अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।